नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। और साथियों, जैसा कि आप जानते हो, हमारा ये चैनल हरियाणा की जितनी भी भर्तियां हैं, हरियाणा कौशल रोजगार निगम है, टीजीटी, पीजीटी हरियाणा की भर्ती है और यूजीसी नेट की परीक्षाओं से जुड़ा हुआ है। तो जो भी मेरे साथी इस विषय में इंटरेस्ट रखते हैं, अध्यापक बनने का जो सपना रखते हैं, तो अपने इस यूट्यूब चैनल को वो सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो साथियों, let's get to the point. आज जो चर्चा का विषय है वो रहेगा हमारा हरियाणा कौशल रोजगार निगम। जैसा कि आप सभी जानते हो, 2022 के अंदर जो हरियाणा कौशल रोजगार के अंदर अध्यापक भर्ती की प्रक्रिया थी वो शुरू हुई, जिसके अंदर 2022 में करीबन 4000 के करीबन ऑफर लेटर की जो शॉर्ट लिस्ट किए गए थे, जिसके अंदर 2000 के करीबन साथियों को ज्वाइन करा दिया गया था, बाकी दो हज़ार उनहत्तर थे वो पेंडिंग रह गए थे। और यहाँ तक कि सीएम साहब ने भी बोल दिया था कि जितने की ज्वाइनिंग हो गई है वो ठीक है, आगे से भर्ती के जो क्राइटेरिया है वो बदले जाएंगे और नए नियम के अनुसार भर्ती होगी। लेकिन हमारे दो हज़ार उनहत्तर साथियों को 2022 में शॉर्ट लिस्ट किया गया था दिसंबर में, लेकिन उनको ज्वाइनिंग के समय ज्वाइनिंग नहीं मिली थी। तो साथियों, उन्होंने कोशिश की, उस समय वो लगे। आप ये उस समय की देख सकते हो कि दो हज़ार उनहत्तर चयनित अभ्यर्थियों को नहीं मिले ऑफर लेटर, नई नियुक्ति। 2022 की ये बात है और आज 24 हो चुका है और उन साथियों को सात आठ महीने जॉब करते भी हो चुका है, यानी कि वो इस भर्ती के पीछे लगे रहे। उन्होंने तन मन और जो भी वो कर सकते हैं इस भर्ती के लिए किया और इस भर्ती को पूरा करा के ही दम लिया। तो आज उन साथियों, उन टीम को ही ये वीडियो समर्पित है कि चाहे भर्ती कोई भी हो, चाहे हमारी रेगुलर टीजीटी पिचहत्तर सौ पिचहत्तर चल रही है या HKRN की है, तो वो एक सिस्टम से ही पूर्ण होती है, यानी कि एक तरीके से ही पूर्ण होती है। और किस प्रकार इन साथियों को ज्वाइनिंग मिली वो चर्चा करेंगे। ये आप समझ सकते हो। पीजीटी टीजीटी भर्ती उलझी नए सिरे से कराने की तैयारी, ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, आप देख सकते हो न्यूज़पेपर के अंदर भी खबर आई थी कि अब ये भर्ती नहीं होगी। और उस टाइम जो केएम थे, यानी कि जो सीओ थे HKRN के, वो पांडुरंग जी थे और बहुत बार हमारे साथी उस समय भी मिले, लेकिन काम हमारा नहीं बना। लेकिन बाद में आप देख सकते हो इस तस्वीर के अंदर भी हमारे जो साथी सिरसा टीम थी और फतेहाबाद टीम थी, वो जैसे समा मैडम हो गए, राकेश सर हो गए और मेरी भी पिक्चर आप देख सकते हो। हम सभी ने एक मिलकर प्रयास किया, मीनू बेनीवाल जी से मिले, जहाँ से हमें पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला था। उसके बाद आप देख सकते हो फतेहाबाद में जब सीएम का दौरा था तो उस वक्त भी हमारे फतेहाबाद की टीम है, और कुछ टोहाना के साथी हैं, सिरसा के भी हैं। जैसे आप देख सकते हो समा मैडम है, मतिंदर सर हैं, अनिल सर हैं, इधर रितु मैडम है सिरसा से, रंजना मैडम है फतेहाबाद से। तो ये सभी साथी उस वक्त ही जो ये HKRN भर्ती थी उसको दोबारा जिंदा करने के लिए लग गए थे। और आज आप देख सकते हो इन सभी साथियों को सात आठ महीने से ये जॉब है वो कर रहे हैं। उसी का फल है कि इन्होंने हर भर्ती के पीछे एक संघर्ष होता है। जैसे टीजीटी के पीछे भी एक साल से धरने चल रहे हैं, उसी प्रकार हरियाणा कौशल रोजगार की जो भर्ती आप देख रहे हो इसके पीछे भी बहुत बड़ा संघर्ष है वो छिपा हुआ है। उसके बाद आप देख सकते हो यमुनानगर की जो टीम है वो साथी, सारे साथियों को तो देखो मैं नहीं जानता, लेकिन लगभग मैं इसका पार्ट रहा हूँ, रेगुलर का भी मैं हिस्सा हूँ, रेगुलर भर्ती में भी सम्मिलित हूँ और हरियाणा कौशल में भी शामिल हूँ, पीजीटी मेवात में भी था। तो हर भर्तियों से हमारे लिंक हैं वो रहे हैं और हमने परीक्षाएँ दी है। तो देख सकते हो ये साथी यमुनानगर वाले हैं, हमारे कृष्णपाल जी गुज्जर हैं शिक्षा मंत्री, उनको हमारी दो हज़ार उनहत्तर के लिए क्या दे रहे हैं, ज्ञापन दे रहे हैं। इसके बाद ये अब लेटेस्ट है साथियों, जो यमुनानगर करनाल की टीमें हैं वो साथी आए थे और जो हमारी शिक्षा मंत्री जी हैं उनको ज्ञापन दिया है। पंचकुला पहुँचे हैं कि जॉब सिक्योरिटी दी जाए। देखो अब हम सभी जानते हैं कि जो टीजीटी भर्ती वाले हैं या हरियाणा कौशल वाले हैं उनकी एक एज हो चुकी है, उनका अब भर्तियों का लास्ट पड़ाव है। तो एक प्रकार की सभी साथी अपनी सुरक्षा चाहते हैं और जो सैलरी समय पे नहीं आती थी या जो एक्सटेंशन का सिस्टम था वो सभी को दुरुस्त करने के लिए हमारे साथी हैं वो नए जो शिक्षा मंत्री बनी है हमारी महिला शिक्षा मंत्री त्रिखा जी, उनसे मुलाकात की है। उसके बाद आप देख सकते हो ये हमारे जो मातृ शक्ति है, महिला अध्यापक है, वो बार बार पंचकुला का दौरा कर रही हैं। यहाँ आप देख सकते हो हमारे में से दीपक कालीरमन है, शमा मैडम है। ये फ़ोटो शायद पंचकुला डीएससी की है, जहाँ ये साथी एक्सटेंशन और जो हमारी सैलरी रुकी हुई थी काफ़ी समय से उसको निकलवाने के लिए पहुँचे थे फाइनेंस डिपार्टमेंट। और इन्हीं की इस कवायद की वजह से, इनकी स्ट्रगल की वजह से, मेहनत की वजह से आज सभी साथियों की सैलरी आ चुकी है। सभी साथी अपने पदों पर आसीन हैं। कुछ साथियों को जैसे पीजीटी संस्कृत वालों को निकाला गया था तो शायद हो सके तो उनकी भी ज्वाइनिंग है, कुछ साथियों की दे दी गई है और आने वाले समय में हम उन साथियों के साथ जुड़े रहेंगे और उनकी ज्वाइनिंग की कोशिश करेंगे। यहाँ भी आप देख सकते हो कि दीपक कालीरमन है, समा मैडम है और अन्य साथी हैं, वो लगातार इस मुहिम में लगे रहते हैं। ये भी उनकी फ़ोटो उन्हीं में से साथी हैं, जैसे रितु मैडम सिरसा से हैं, समा मैडम फतेहाबाद से हैं, अन्य साथी करनाल या यमुनानगर की टीम है। ये साथी अभी पिछले दिनों ही जब फाइल का एक्सटेंशन हुआ है, जैसे कि हमारा इकतीस बारह दो हज़ार चौबीस दिसंबर तक एक्सटेंशन हुआ है, तो उसी फाइल को पास करवाने के लिए पंचकुला जो राजेश खुल्लर जी है उनके निवास स्थान की फ़ोटो है, वहाँ पहुँचे थे। और राजेश खुल्लर जी का भी एक बड़ा योगदान हमारी भर्ती में साथियों रहा है। ये सेम पिक्चर आप वहीं की देख सकते हो। हमारे साथी इतनी जो एक आप कह सकते हो गर्मी का इतना मौसम था, और उसके अंदर भी ये साथी हमारे जो पीछे हमारी मुहिम है वो चलती रही हैं। ये वहीं की फ़ोटो है साथियों। इसके अलावा आप यहाँ भी ज्ञापन दे रहे हैं बार बार। यहाँ हमारा फिर डीएससी के अंदर पहुँचे हैं साथी। और आप बार बार देख सकते हो टोहाना से जो मैडम है हमारे मनिका मैडम हैं या अन्य साथी जो भी फतेहबाद वाले हैं, और समा मैडम तो चलो हर हाल में वो एज ए टीम लीडर काम करते ही हैं। और ये हमारे नए साथी हैं भट्टू ब्लॉक से, अनिल जी हैं जो काफ़ी सहयोगी रहे हैं। जैसे आप ये पिक्चरें भी लेटेस्ट है साथियों, अनिल जी भट्टू ब्लॉक से हैं। कुछ अन्य साथियों को मैं थोड़ा कम जानती हूँ जो एक्टिव रहते हैं, उनके नाम जैसे हमें स्मरण ही रहते हैं। तो ये सभी साथी मिलकर हमारे HKRN के लिए, भावी भविष्य के लिए क्या कर रहे हैं साथियों, कार्य कर रहे हैं। और ये भी एक बात अच्छी बात रही है इस ग्रुप की कि इन्होंने कभी भी किसी प्रकार का कोई स्कैनर नहीं दिया है, किसी से किसी प्रकार की जो राशि है वो वसूल नहीं की है, और अपने दम पर ही अपने साथियों को इकट्ठा करते रहे हैं और उनका सहयोग है वो करते रहे हैं। हमेशा जब भी बात इन साथियों से होती है, चाहे अनिल सर है, समा मैडम है या अन्य कोई भी साथी हैं, तो वो सब यही कहते हैं कि सर सिर्फ आप है वो आज ही आ जाइए हमारे साथ और पंचकूला हमें चलना है, हमें और किसी प्रकार का सहयोग है वो नहीं चाहिए। यानी कि अब तक ये ग्रुप है वो अपने ही दम पर जो भी साथी हैं मिलके जाते हैं और इस मुहिम को आगे इन्होंने बढ़ाया है। ना ही कभी कभी भी किसी से दस रुपये है वो भी इन्होंने किसी जाने के लिए कहीं भी नहीं लिए हैं, क्योंकि मैं हमेशा इनके साथ रहा हूँ। तो अगर ऐसी कोई बात होती तो ये साथी मेरे से ज़रूर शेयर करते और हमेशा योगदान इनका रहा है। ये जो भर्तियाँ HKRN की ज़िंदा है या जो हमारे जितने भी साथी HKRN के जॉब कर रहे हैं, तो इन साथियों का उस जॉब के पीछे एक लंबा संघर्ष रहा है। तो साथियों आगे भी हम कुछ साथी प्लानिंग बना रहे हैं कि अब दो चार दिन छुट्टियों के बचे हैं तो इनके दौरान कहीं दौरा है वो हमारा बने, तो हमें आपस में सहयोग करना चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि धन से सहयोग करें, लेकिन आप फिज़िकली वहाँ उनके साथ जा सकते हैं और अपना सहयोग है वो कर सकते हैं।
तो आप वहाँ अगर किसी साथी को किसी ब्लॉक से बुलाया जाता है तो अभी आप लेटेस्ट में भी देख रहे हो कि मुख्यमंत्री जी को हमारे जो नायब सिंह सैनी नए मुख्यमंत्री बने, उनको कितने ज्ञापन हमने दिए हैं और उनका पॉजिटिव रिस्पांस भी आया है कि अट्ठावन साल तक HKRN में जितने भी साथी लगे हैं वो निकाले नहीं जाएंगे। अगर रेगुलर आता भी है तो उनकी एडजस्टमेंट है वो साथियों कर दी जाएगी। यानी कि साथियों हर डिस्ट्रिक्ट से, चाहे कैथल है, यमुनानगर है, फतेहाबाद है या पंचकुला है, जिस भी स्तर पे जो भी साथी हैं वो आपस में सहयोग कर रहे हैं, जिसकी वजह से आज सभी साथियों की समय रहते सैलरी है वो लगभग आ गई है और सभी साथियों का एक्सटेंशन है वो दिसंबर तक हो गया है। एक बार फिर सभी HKRN साथियों को मेरी ओर से बधाई कि दिसंबर तक उनका एक्सटेंशन हो गया है और सभी साथियों की लगभग सैलरी है वो अकाउंट में आ चुकी है और ईपीएफ है वो भी साथियों आपके पास मैसेज आ रहे हैं। तो सभी काम समय समय पे हो रहे हैं, लेकिन इसके पीछे जो टीमें काम कर रही है वो भी बधाई के पात्र हैं। देखो जो काम करते हैं उनको श्रेय उसका जाएगा, उनको अप्रिशिएट किया जाएगा। वो साथी कहीं ना कहीं सहयोग कर रहे हैं, चाहे हमारी हिसार की अमित सर है टीम है वो भी कार्य कर रही है, फतेहाबाद की समा मैडम है वो भी बड़े कर रहे हैं, अनिल सर भी हैं, उधर राकेश सर और रितु मैडम है। तो सभी साथी मिलके सहयोग कर रहे हैं, जिसकी वजह से आज हम सभी साथी अपना जीवन यापन है वो चला पा रहे हैं। देखो रेगुलर भर्ती भी हो जाएगी, उसके साथ हमारे ये साथी हैं वो भी बने रहेंगे। एक विशेष बात और साथियों, जो साढ़े सात हज़ार टीचर हैं वो सेम ही HKRN में आपको पता है नियुक्त है। जैसे ही सात हज़ार वो लगेंगे तो सात हज़ार पोस्टें और खाली होंगी और नए साथियों को रोज़गार का अवसर मिलेगा। तो ऐसा नहीं होगा कि साढ़े सात है वो कहीं बाहर से आएंगे, इन्हीं HKRN साथियों से वो आएंगे और वो नियुक्तियां लेंगे और उनकी जगह जो सीट खाली होंगी वो हम जैसे ज़रूरतमंद साथियों को उनको रोज़गार है ये दिया जाएगा। तो साथियों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care.